हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है इस नए वीडियो में। और corvus OS जो एक gaming rom के नाम से जाना जाता है कस्टम रोम के दुनिया में, उसका एक नया बिल्ड निकल कर आ रहा है Redmi Note 7 के लिए, जिसका आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ इस वीडियो वीडियो में। तो क्या क्या फीचर्स है जानने के लिए पूरा वीडियो देखते रहिए और वीडियो पसंद आती तो लाइक कीजिए और चैनल को भी Subscribe कर दीजिए। तो यहाँ पर देखते हैं इसकी सेटिंग से, यहाँ पर मैं सेटिंग में जाकर आपको दिखाऊँ अबाउट फ़ोन में, तो यहाँ पर Redmi Note 7 है, Note 7s में भी ये वर्क करेगा। इसके बाद एंड्रॉयड वर्जन आपको मिल जाता है android 10 पहले की तरह ही। इसके बाद Corvus वर्जन आपको 7.0 मिल जाता है, इसमें ऑफिशियल है। इसके बाद सिक्योरिटी पैच लेवल जो है वो 5 जुलाई की मिल जाती है। और यहाँ पे कुछ कर्नल नया ही देखने को मिल रहा है, डार्कोना four point four point two three zero version है कर्नल का। तो और ये जो बिल्ड है ये शायद टेन, टेन जुलाई की है, 10 जुलाई की बिल्ड है, ये मिल जाती है आपको Redmi Note 7 के लिए देखने को। यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शंस पहले से ऑन देखने को मिलता है, तो आपको कुछ भी करके कोई भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ऑटोमेटिकली मिल जाता है आपको डेवलपर ऑप्शन सिस्टम में। यहाँ पे बात करूँ जेस्चर की, तो यहाँ पर आपको जेस्चर भी आप यूज़ कर सकते हो android 10 के, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके बाद आपका जो नेटवर्क है वो भी आपका सही तरीके से वर्क करता है। यहाँ पे मैं आपको अपना मोबाइल डेटा ऑन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मोबाइल डेटा भी अच्छे तरीके से वर्क करता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। वाईफाई भी चलता है, और अगर आप वाईफाई के साथ साथ हॉटस्पॉट भी यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर वर्क करता है। तो ये काफ़ी बढ़िया बात है, android 10 का ये मिलना चाहिए सारे रोम में। इसके बाद इसके बात करें कस्टमाइजेशन की, तो यहाँ पर मिल जाता है आपको रेवेंस लेयर एक नाम का आपको मिल जाता है ऑप्शन सेटिंग में, जो आपको इस रोम को कस्टमाइज़ करने में मदद करता है। इसमें आप आने के बाद आपको यहाँ पे तीनों ऑप्शन मिल जाते हैं पहले की तरह ही, कोरवस पार्ट, नोटिफिकेशन और मिसलेनियस। आपको पता होगा क्या क्या मिलता है इसमें, मैंने पहले भी एक वीडियो बना चुका हूँ, उसमें आप देख लीजिए। यहाँ पे lock screen items, fingerprint preps का मिल जाता है। यहाँ पर आपको स्टेटस बार के मिल जाते हैं। यहाँ पे आइकॉन कौन से कौन से रखने हैं, यहाँ पे बैटरी कैसे रखनी, कैरियर लेबल, ट्रैफिक इंडिकेटर वगैरह क्या क्या रखना है वो रख सकते हो। यहाँ पर आपको मिल जाता है हार्डवेयर में, मतलब नेविगेशन कैसे चाहिए, बटन्स कैसे चाहिए, कस्टमाइज़ करने बटन्स को, तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। यहाँ पे बात करें थीम्स की, तो यहाँ पर आपको थीम्स भी मिल जाते हैं। यहाँ पर आप असेंट, एक्सेंट कलर जो आता है वो आप सिलेक्ट कर सकते हो।
यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो यूआई हैंग हो गया है, इसका वजह ये कि ये जो बिल्ड बिल्ड है इसमें शायद पिछला भी बिल्ड था उसमें भी यही प्रॉब्लम था कि सिस्टम यूआई जो वो लैग होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ भी वर्क नहीं हो रहा। यहाँ पर आ गया system UI is at responding, इसका मतलब पहले की तरह इसमें भी आपको सिस्टम यूआई की जो लैग है वो देखने को मिल जाता है। इसमें भी बहुत टाइम लगा देता है फिर भी सिलेक्ट करने में, तो आप यहाँ से कर सकते हो। अभी मैं एक एक करके बैठूंगा तो सिस्टम यूआई कभी कभार लैग भी हो जाता है, तो मैं रहने देता हूँ इसको, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप गेमिंग रोम के लिए इस रोम को इंस्टॉल कर रहे हो गेमिंग के लिए तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसके बाद बैटरी की बात करो तो बैटरी यार क्या बोलूँ बैटरी के बारे में, बैटरी इतनी तगड़ी मिल जाती है आपको, किसी भी रोम में इतनी नहीं मिलती बैटरी जितनी यहाँ पर मिल जाती है। तो यहाँ पर मेरा अभी सिक्सटी थ्री परसेंट है बैटरी और ये साढ़े चार बजे तक दिखा रहा है, साढ़े चार ए एम पर तक चलेगी ऐसा दिखा रहा है, चल जाती है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप गेमिंग करते हो तो थोड़ा कम देखने को मिलेगा टाइमिंग में। अगर आप stand by time daily driver as a use कर रहे हो तो चल जाएगी इतने टाइम तक। इसके बाद डिस्प्ले की बात करूँ तो आपको वही सारे मिल जाते ऑप्शंस जो पहले मिलते आए। यहाँ पे गेम ड्राइवर प्रेफरेंस का यहाँ पर मिल जाता है आपको, जो डेवलपर ऑप्शंस में मिलता है बाकी के रोम्स में, तो यहाँ पर आप इसे सिलेक्ट कर सकते हो गेम ड्राइवर में। इसके बाद यहाँ पर आपको जो आता है स्मॉलेस्ट विड्थ डी पी आई जो आता है वो आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो कैसा रखना है आपको उस हिसाब से। यहाँ पे स्टाइल्स एंड वॉलपेपर्स का मिल जाता है आपको, यहाँ पर क्लॉक स्टाइल वगैरह सेट करनी तो वो आप सेट कर सकते हो। और यहाँ पर आपको जो एक कस्टमाइजेशन है वो भी मिल जाता है, जो आपका ग्लो होता है स्क्रीन में वो भी मिल जाता है। तो ऐसा ये बिल्ड है। और मैं गेमिंग रिव्यू नहीं करूँगा क्योंकि मैं गेमिंग रिव्यू ऑलरेडी कर चुका हूँ, वैसी गेमिंग मिल जाती है, लैग फ्री गेम मिलती है। और गेमिंग के बारे में बोलूँ तो एक बढ़िया सी आपको लैग फ्री गेमिंग मिल जाती है जिसमें लैग भी नहीं होता है ज़्यादातर, और आप सिक्सटी एफ पी एस में भी खेल सकते हो आराम से, कोई आपको लैग स्लटर नहीं देखने को मिलेगा। और जो आपका हीटिंग प्रॉब्लम है जो बाकी कस्टम रोम्स में आता है पिक्सल में वगैरह कि आप pubg खेलते हो तो आपका फ़ोन हीट होता है, तो इसमें वैसा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, हीट ज़्यादातर नहीं होती है। यहाँ पे जो रोम की स्टेबिलिटी उसमें आपका जो हीटिंग का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाता है। तो ये बढ़िया सा बिल्ड निकल कर आ रहा है। सिर्फ इसमें बग वही है कि आपका सिस्टम में कभी कभार लैग करने लगता है, तो ये एक प्रॉब्लम है इसकी। बाकी ये गेमिंग रोम में सिर्फ आप इसे डेली ड्राइवर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वही प्रॉब्लम है ना लैग का। तो आपको आपकी क्या राय इसमें वो आपके डिपेंड करता है। तो आपको अगर पसंद आती है रोम तो आप डाउनलोड कर लीजिए, लिंक देता हूँ डिस्क्रिप्शन में। और मैंने बहुत सारे वीडियो में बताया कैसे इंस्टॉल करना है, तो यहाँ पर मैं इंस्टॉलेशन में टाइम वेस्ट नहीं करूँगा।
तो यहाँ पर अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए, क्योंकि मेरे पर्सनल फ़ोन पे मैं इसे इंस्टॉल करके आपको रिव्यू करके दिखाता हूँ कैसा रोम है। तो यार एक लाइक ज़रूर कर दीजिए वीडियो को, और चैनल पे नहीं हो तो Subscribe कीजिए, क्योंकि ऐसी कस्टम रोम्स की और टेक की वीडियो चैनल पर आती रहेगी। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।